आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। पॉलिटी का चैप्टर 59 देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट, Lokpal और लोकायुक्त। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी Study Glows. दोस्तों इसका टेलीग्राम चैनल है, जैसे ही लेक्चर अपलोड होता है pdf तुरंत अपलोड हो जाती है, तो आप फॉलो करिए। देखिए Lokpal और लोकायुक्त की बात करें तो ये ऑम्बड्समैन है। ऑम्बड्समैन क्या करता है? देखो भैया, डेमोक्रेसी को प्रोटेक्ट करता है ऑम्बड्समैन। जैसे कि स्वीडन से ये शुरू हुआ था, ठीक है, स्वीडन से ये बेसिकली कंसेप्ट शुरू हुआ था और, और अभी 40 देशों से ज्यादा में है ना ऑम्बड्समैन लाइक इंस्टीट्यूशन। और जहां पे ऑम्बड्समैन नहीं है, जैसे कुछ कम्युनिस्ट देश जैसे रशिया, वहां पे प्रोक्योरेट है, है ना। कहने का मतलब ये है कि हर जगह आपको ऑम्बड्समैन मिलेगा। अच्छा यार, ऑम्बड्समैन करता क्या है तो बता दूं। देखो, मान लो आप कहीं पे गए, अ, सरकारी कोई ऑफिस में गए, अब आपकी कोई कंप्लेन है, ठीक है, मान लो आपकी जमीन पे कब्जा हो गया है, तो आप सरकारी ऑफिस में जा रहे हैं, वहां कोई सुन नहीं रहा है, आपसे बदतमीजी से बात कर रहा है, ठीक है, और करप्शन हो रहा है, आपको न्याय नहीं मिल रहा है, तो आप जाओ सीधा ऑम्बड्समैन में कंप्लेन करो, वो अंदर होगा, जो भी आपके साथ ये कर रहा है वो अंदर होगा। यूरोप में ये है, यूरोप के सारे देशों में, न्यूजीलैंड में भी है, है ना। लेकिन भारत में ये बहुत लेट आया और भारत का ऑम्बड्समैन जिसको हम Lokpal कहते हैं वो इतना ताकतवर नहीं है। क्यों नहीं है अभी हम देखेंगे। हालांकि अच्छी बात यह कि कम से कम Lokpal आया तो 2010, 2011 the iconic Anna Hazare, एक ऐसा मूवमेंट जिसने भारत को हिला के रख दिया, इंडिया अगेंस्ट करप्शन। कितने सारे लीडर्स आए उसके बाद। अरविंद केजरीवाल ने तो अपनी सरकार बना ली, अरविंद केजरीवाल चीफ आर्किटेक्ट थे, लेकिन अन्ना हजारे हीरो थे। सामने प्रोजेक्ट करके वो मूवमेंट चलाया, देश को हिला के रख दिया था, व्यवस्था को हिला के रख दिया था, और Lokpal की स्थापना हुई। लेकिन Lokpal के क्रिटिसिज्म भी होते हैं। सेंटर में है Lokpal, स्टेट में है लोकायुक्त। लोकायुक्त जो है, ये लोकायुक्त ये भारत में पुराना कंसेप्ट है, है ना। आपको जान के हैरानी होगी, स्टेट में, राज्यों में लोकायुक्त 1970 से है, 1970 से है, लेकिन Lokpal 2013 में आया, ठीक है। तो काफी पुरानी हिस्ट्री है। अगर ऑम्बड्समैन की बात करें, किताब में मैं हिस्ट्री थोड़ा कवर नहीं करूंगा। स्वीडन में आया, फिर बहुत सारे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, फिनलैंड है, डेनमार्क है, नॉर्वे है, यहाँ पे ऑम्बड्समैन का कंसेप्ट आया, फिर न्यूजीलैंड ने अडॉप्ट किया, और अभी, अ, ज्यादातर डेमोक्रेटिक कंट्रीज में ऑम्बड्समैन आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। और जहां पे ऑम्बड्समैन नहीं है वहां पे उनका अलग मैकेनिज्म है। वो आप अपने जैसे, जैसा कि मैंने बताया कि रशिया में कुछ कम्युनिस्ट कंट्री में प्रोक्योरेट मिलेगा आपको, ठीक है। तो अब Lokpal की बात करते हैं, भारत की बात करते हैं। Lokpal वही ऑम्बड्समैन। भारत में Lokpal क्या है, ठीक है। भारत में ऑम्बड्समैन की बात करें, Lokpal की बात करें, Lokpal मतलब लोगों का दोस्त, जो लोगों की सुने। लोग अगर परेशान हो तो लोगों की मदद की जाए। अक्सर हम खुद ही एक्सपीरियंस करते हैं कि कई बार हमको मन करता है कि इस इंसान को जेल हो जानी चाहिए। हम कई बार अपने कंप्लेन लेके नेताओं के पास जाते हैं, आईएएस आईपीएस के पास जाते हैं, पुलिस के पास जाते हैं। I hope आपने भी ये सारी चीजें एक्सपीरियंस की होंगी, है ना। और काफी बुरा एक्सपीरियंस होता है। तो हमको लगता है कि क्यों इतना करप्शन है, इसके लिए कोई मैकेनिज्म नहीं, हम कहीं जा नहीं सकते। आईएएस के लिए कहां कंप्लेन करेंगे, प्रधानमंत्री के लिए आप कहां कंप्लेन करेंगे, लेकिन Lokpal है तो आप कंप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो भारत में एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म रिफॉर्म्स कमीशन, जिसको एआरसी बोला जाता है, 1966 से लेकर 70 तक, उन्होंने रिकमेंडेशन दी थी Lokpal पे, ठीक है। Basically Lokpal, what is Lokpal and Lokayukta? अभी मैंने आपको बताया रिड्रेसल ऑफ सिटीजन्स ग्रीवियंसेस, अगर नागरिकों को परेशानी है तो उस परेशानी का हल निकाला जाए। तो यहाँ पे एआरसी ने बोला था, 1970 की रिपोर्ट है, याद रखिएगा, Lokpal जो है वो प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से कंसल्ट करेगा, स्पीकर ऑफ लोकसभा से कंसल्ट करेगा और राज्यसभा के चेयरमैन से यानी कि वाइस प्रेसिडेंट से कंसल्ट करेगा। तो इन सबके साथ कंसल्ट करने के बाद प्रेसिडेंट Lokpal को अपॉइंट करेगा। अब Lokpal की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगी? सबसे पहले तो इंडिपेंडेंट होगा, ये बिल्कुल आजाद होगा और इंपार्शियल होगा, समझ रहे हैं। दूसरी चीज, जो इन्वेस्टिगेशन होंगी वो बिल्कुल प्राइवेटली कंडक्ट की जाएँगी, मतलब किसी का हस्तक्षेप नहीं होगा, ठीक है। सरकार यहाँ पे हस्तक्षेप नहीं करेगी, सरकार का कोई मिनिस्टर हस्तक्षेप नहीं करेगा, तो बिल्कुल प्राइवेटली और इनफॉर्मल इन कैरेक्टर, फॉर्मल नहीं होगी। फॉर्मल होगी तो सरकार का हस्तक्षेप हो जाएगा ना, फिर सरकार अपने हिसाब से चीजों को बदल सकती है। मान लीजिए किसी की सरकार है, अब उसी का ही नेता, उसी के ही नेता के खिलाफ कंप्लेन आई है, तो फिर तो वो अपने नेता को बचाने की पूरी कोशिश करेगी। तो इसीलिए इसको इंडिपेंडेंट और इंपार्शियल रखा गया। उसके बाद नॉन पॉलिटिकल, ये तो अभी भी है, नॉन पॉलिटिकल हो गया, अपॉइंटमेंट नॉन पॉलिटिकल ही होगा। ये सब इसीलिए है ताकि लोकायुक्त और लोक, Lokpal को एकदम इंडिपेंडेंट रखा जाए, ठीक है। और जिसका स्टेटस होगा, जैसे हमारे कोर्ट काम करते हैं ना, हाईएस्ट जुडिशियल फंक्शनरीज जैसे काम करती है हमारे हाई जो जुडिशियल अथॉरिटी, वैसे ही Lokpal काम करेगा, समझ रहे हैं। और इसमें जुडिशियल इंटरफेरेंस भी नहीं होगा, मतलब कोर्ट भी इसमें इनकी प्रोसीडिंग्स में इंटरफेयर नहीं कर सकता। इतना ताकत दी थी Lokpal को 1970 की रिपोर्ट में, कमीशन में। भारत सरकार ने इसको एक्सेप्ट तो कर लिया, लेकिन इसके बाद कोई इस पे कानून नहीं आया। Lokpal के लिए यही बोला जाता है कि इसको संवैधानिक दर्जा दिया जाए, इसको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बनाया जाए, संवैधानिक दर्जा दो, स्टैट्यूटरी बॉडी बनाओ। लेकिन अब 2013 में जब ये एक्ट आया है तब जाके इसको ये दर्जा मिला, ठीक है। तो अब ये पूरा इतिहास है दोस्तों, 1968 से लेकर 2011 तक क्या हुआ, आप इसको पॉज करके देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Lokpal और Lokayukta Act 2013 में आया। देखिए आपको पता ही है कि 2010 में कांग्रेस के खिलाफ अन्ना हजारे खड़े हो गए, है ना। Lokpal के लिए उन्होंने लड़ाई तेज कर दी। अन्ना हजारे का इतिहास बहुत ही शानदार रहा है। रालेगांव सिद्धि से आते, पहले मिलिट्री में थे, उसके बाद जब अपने गाँव आए, पुणे के पास गाँव है रालेगांव सिद्धि, उस गाँव की हालत बहुत खराब थी, बहुत खराब। उस गाँव में एक हर एक इंसान लगभग लगभग मतलब काफी लोग नशे में लिप्त हो चुके थे, डोमेस्टिक वायलेंस बहुत ज्यादा था।
गरीबी बहुत ज्यादा थी, सरकार सुनती नहीं थी। अन्ना हजारे वो सरप्राइज कि जिस गांव में मैं पला बड़ा हूं उस गांव में, उस गांव की हालत इतनी खराब हो गई है, इतनी ज्यादा खराब। एक अंधे, एक अंधकार युग में गांव था। मॉडर्न भारत में, आधुनिक भारत में ऐसा गांव और ऐसे बहुत सारे गांव की हालत, लोग शराब पी रहे हैं, कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है, बिल्कुल जो ग्रोथ है उस गांव की एकदम रुक गई अंधकार युग में। तब अन्ना हजारे का मूड खराब हुआ, उन्होंने पूरे गांव को ही बदल डाला। एक बहुत ही पिछड़े हुए गांव को उन्होंने एक आधुनिक गांव बना दिया। प्रोग्राम चलाई, बाकायदा नशेबंदी की, घर घर जाके लोगों को एजुकेट किया, एक पूरे युवाओं की सेना बना दी और रालेगांव सिद्धि को देखते ही देखते बदल दिया। इसके बाद महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ वो लगातार आंदोलन करते रहे और महाराष्ट्र सरकार ने बाकायदा कुछ एक्ट भी पारित किया। बहुत बहुत लंबा इतिहास है, उनकी कहानी अभी फिलहाल मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो आप वो पढ़िएगा, शानदार कहानी अन्ना हजारे की। पैरेलली में अरविंद केजरीवाल थे, आईएएस, पहले आईआईटी थे, आईआईटीएन, फिर आईएएस थे, आईआरएस छोड़ के आए। अरविंद केजरीवाल की एक बात मुझे बहुत अच्छी लगती है, हालांकि उनका पॉलिटिकल करियर शुरू में बहुत ही बेकार रहा, ये सभी को मालूम है, ठीक है, लेकिन बाद में उन्होंने मैच्योरिटी दिखाई, अभी उन्होंने मैच्योरिटी दिखाई। अरविंद केजरीवाल ने एक चीज बताई थी कि अगर मुझे रिश्वत कमानी होती, क्योंकि जब अरविंद केजरीवाल पॉलिटिक्स में आए, आए थे तो उन्होंने बोला कि ये पैसे के लिए आया है, तो उन्होंने बोला कि अगर मैं रिश्वत कमानी होती तो मैं आईआरएस में रह के भी कमा सकता था, पैसा कब ले सकता था, क्योंकि आईएएस लेते हैं, ऐसा कई बार होता है, लेकिन तब भी वो मैंने नहीं किया, मैंने इस्तीफा दिया, है ना, तो सही बात है। तो उन्होंने आईएएस छोड़ा, यूपीएससी निकाला था, फिर आईआरएस छोड़ा, और उसके बाद फिर आरटीआई के लिए उन्होंने संघर्ष किया, मदर टेरेसा से भी जुड़े, और फिर उन्होंने ये पूरा इंडिया अगेंस्ट करप्शन के पूरा ब्रेन माइंड उनका था, मतलब पूरा ब्रेन उनका था, ठीक है, चीफ आर्किटेक्ट वही थे, और उन्होंने बोला था कि अन्ना हजारे को हम सामने रखेंगे। किरण बेदी भी जुड़ी, फर्स्ट वुमेन आईपीएस ऑफिसर, क्या गजब लेडी थी, नाम सुनते ही जो क्रिमिनल्स होते थे वो थर-थर कांपने लगते थे, ऐसा ऑरा था किरण बेदी का, वो भी जुड़ी। फिर बहुत सारे लोग जुड़ते गए, योगेंद्र यादव जुड़े, अब उन्होंने अपनी अलग पार्टी बना ली, कुमार विश्वास, बहुत सारे, वो अलग ही था। गली गली में याद होगा आपको, अब मैं भी अन्ना तू भी अन्ना, अब तो सारा देश है अन्ना, किस तरीके से ये नारे गूंजते थे, अलग ही मूवमेंट था वो, पूरा देश जाग गया था। जितनी जल्दी वो मूवमेंट ऊपर गया उतनी जल्दी नीचे आ गया एकदम से। आज अन्ना हजारे को कोई पूछता भी नहीं, अरविंद केजरीवाल अपना पॉलिटिक्स में बिजी हो गए, किरण बेदी अपना बिजी हो गई, बीजेपी ज्वाइन कर ली उन्होंने, अब सब खत्म, है ना। तो मूवमेंट को जारी रखना बहुत ज्यादा जरूरी है, जैसे महात्मा गांधी ने किया। 1920 से शुरू हुआ था, 1948 तक मूवमेंट चलते रहे थे। महात्मा गांधी ने लगातार ये 20 साल 25 साल तक मूवमेंट चलाए थे, समझ रहे हैं, लगातार, और लोग उनका साथ देते थे। आज भी भारत की प्रॉब्लम्स तो कम हुई नहीं है, बल्कि और ज्यादा बढ़ी गई है, है ना, रिपोर्ट्स आप पढ़ते ही होंगे।
कोई मूवमेंट नहीं होता। तो मूवमेंट को जारी रखना बहुत ज्यादा जरूरी है और सब नॉन वायलेंट होने चाहिए, वायलेंस नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या हुआ कि कांग्रेस सरकार झुकी और 2011 में ये आ, हम देखते हैं कि बाकायदा पूरी कमेटी बैठाई गई, एक ड्राफ्टिंग कमेटी बैठाई गई कि Lokpal को कैसे फ्रेम किया जाए। तो इसमें पाँच नॉमिनी थे, पाँच नॉमिनी जो कि मिनिस्टर्स थे गवर्नमेंट की तरफ से, और पाँच नॉमिनी थे अन्ना हजारे की तरफ से, जिसमें अन्ना हजारे खुद भी थे, इसमें अरविंद केजरीवाल भी थे। 2011 से लेकर 2013 तक कई बार टसल हुई, एक साल तो कोई सहमति ही नहीं बन पाई, ठीक है, जो कमेटी थी। लेकिन अल्टीमेटली 2013 में हम ये देखते हैं 2013 में ये एक्ट को पारित किया और 2014 1 जनवरी 2014 से ये इफेक्ट में आया। तो अभी लोकायुक्त और Lokpal एक्ट जो है वो इफेक्ट में है, तो इसको दर्जा, संवैधानिक दर्जा तो मिल गया, मतलब इसको एक एक्ट तो पारित, स्टैट्यूटरी बॉडी तो हो गई है, समझ गए हैं। इसमें अमेंडमेंट्स भी किए बाकायदा, ठीक है, पहले ये एक्ट पारित हुआ, फिर इसमें कुछ अमेंडमेंट्स किए और अल्टीमेटली 1 जनवरी 2014 से ये इफेक्ट में आया। अब इसके फीचर्स क्या है सबसे पहले हम देख लेते हैं। इनका ज्यूरिसडिक्शन सबको कवर करेगा, प्रधानमंत्री तक भी इनके ज्यूरिसडिक्शन में है, मिनिस्टर्स, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, सारे ऑफिसर सबको इनके ज्यूरिसडिक्शन में, साथ ही साथ ये सीवीसी को भी एडवाइस कर सकते हैं, सीबीआई के साथ भी ये इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। तो ये बड़ी बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशन है ना, ठीक है, इनके साथ मिल के भी ये काम कर सकते हैं, बहुत बड़ी बात है ये, समझ रहे हैं। पब्लिक सर्वेंट हो गया, इंडियन पीनल कोड हो गया, स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट हो गया, दिल्ली पुलिस एस्टैब्लिशमेंट हो गया, इन सबके साथ मिलके सीवीसी हो गया, ये लोग मिलके काम कर सकते हैं। Lokpal में आठ मेंबर्स होंगे, पचास परसेंट जो होंगे इसमें जुडिशियल होंगे, ठीक है, पचास परसेंट वहाँ से आएँगे जो एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटीज ऑफ वुमेन, तो रिजर्वेशन भी है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन के लिए कमेटी बनाई जाएगी, ठीक है। प्रेसिडेंट Lokpal को अपॉइंट करेगा, लेकिन प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा जो कमेटी बोलेगी प्रेसिडेंट को, कमेटी जो है वो नाम सुझाएगी प्रेसिडेंट को। अब इस कमेटी में कौन होगा? प्रधानमंत्री, speaker of Lok Sabha, leader of opposition in Lok Sabha, chief justice of India, sitting supreme court जज, इन दोनों में से कोई एक। तो ये बाकायदा कमेटी बनाई जाएगी इनकी, और उसके बाद ये Lokpal के मेंबर्स को डिसाइड करेगी और फिर ये प्रेसिडेंट को बताएँगी कि आप इनको अपॉइंट करो, और प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट करेगा। समझ गए आप? तो ये चीज है। अब उसके बाद दोस्तों जैसा कि मैंने बताया इनके पास पूरी ताकत है, कोई भी कंप्लेन आए इनको ये बिल्कुल इंक्वायर करेंगे, ठीक है। फॉरेन फंडिंग, करप्शन भी हो रहा है वो उसमें भी ये इंक्वायर करेंगे। तो Lokpal को यहां पे बहुत ज्यादा ताकत दी गई है। लेकिन क्या एक्चुअली में इतनी ज्यादा ताकत है? सबसे पहली बात तो Lokpal जो है वो खुद से जो प्रोसीडिंग्स है वो इनिशिएट नहीं कर सकती। सुओ मोटो, स्वतः संज्ञान जो होता है ना, खुद से ही, है ना, खुद से, आपने अक्सर ये सुओ मोटो सुना होगा, मतलब खुद से कोई प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट अक्सर सुओ मोटो स्वतः संज्ञान लेता है जब कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज आ, मुद्दों को देखती नहीं है, जैसे अभी लेबर्स का मुद्दा है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी नहीं देख रही है, तो सुप्रीम कोर्ट खुद ही बोल रहा है, खुद से ही उसने संज्ञान लिया कि लेबर्स, और खूब फटकार लगाई है ना सरकार को कि लेबर्स का जो ये मुद्दा है ये आपको बहुत ही सीरियसली लेना है, कैसे माइग्रेट कर रहे हैं। तो Lokpal खुद से केसेस नहीं ले सकती किसी भी पब्लिक सर्वेंट, या तो Lokpal को कोई कंप्लेन आएगी है ना, या तो हम और आप कंप्लेन करेंगे, या फिर सरकार बोलेगी। खुद से नहीं है, ये इंडिपेंडेंट नहीं है, समझ रहे हैं। इन्वेस्टिगेट, इन्वेस्टिगेशन में इंडिपेंडेंट है, लेकिन एज सच ऐसा नहीं है कि खुद से ही इन्वेस्टिगेट करेगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एक और चीज, यहां पे ऐसा भी नहीं है कि आप, कई बार ऐसा होता है कि हमको अपना नाम पब्लिक नहीं करना होता, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आपके साथ कुछ भी बुरा हुआ आपने एक चिट्ठी में लिखा और ड्रॉप बॉक्स में डाल दिया, वैसा नहीं है। बाकायदा इसमें कंप्लेन होती है और नाम भी पब्लिक होता है, और इसमें हम ये देखते हैं कि टाइम लगता है, वक्त जाता है, एक दो साल वक्त जाता है। हालांकि इनके लिए अलग कोर्ट की स्थापना की गई है, अलग कोर्ट है इनके लिए, लेकिन उसके बावजूद दोस्तों हम देखते हैं कि वक्त लगता है, टाइम टेकिंग है। अभी तक आपने सुना भी नहीं होगा कि Lokpal ने किसी को कॉन्विक्ट किया है ना, होते हैं केस चल रहे हैं, समझ रहे हैं, जो प्रोसीजर है वो बिल्कुल ट्रांस, नॉन ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, आपको पता नहीं कि पर्दे के पीछे क्या हो रहा है। अगर प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ कंप्लेन है तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि पर्दे के पीछे क्या हो रहा है, समझ रहे हैं। तो ये सारी ड्रॉबैक्स, ड्रॉबैक्स हैं इसके। उसके बाद दोस्तों लोकायुक्त की बात कर लेते हैं। देखिए लोकायुक्त 1970 से हमारे यहां है, 1970 में Lokayukta Act पास हुआ था, सेंटर में Lokpal है और स्टेट में लोकायुक्त है, ठीक है। और 1971 में लोकायुक्त को स्टैब्लिश किया था महाराष्ट्र ने, पहला स्टेट है महाराष्ट्र जिसने लोकायुक्त को स्टैब्लिश किया, फिर उड़ीसा ने किया, ठीक है। हालांकि उड़ीसा ने 1970 में इस एक्ट को पास किया था, फिर दिल्ली में अभी 21 राज्य और एक यूनियन टेरिटरी में लोकायुक्त हैं, समझ रहे हैं, 21 स्टेट्स 2013 तक, and one union territories, one union territory have established the institution of Lokayukta. ये आप समझे? तो लोकायुक्त आपको राज्यों में मिलेंगे। अब इनका जो टर्म होता है, टेन्योर होता है लोकायुक्त का, वो 5 साल का या फिर 65 साल, जो भी पहले हो, और रीअपॉइंटमेंट नहीं हो सकता इन सबका, वही जो आम कंडीशन होती है। कौन अपॉइंट करेगा? स्टेट की बात है तो उसको गवर्नर अपॉइंट करेगा। तो गवर्नर कैसे अपॉइंट करेगा? गवर्नर कंसल्ट करेगा chief justice of high court, जो हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा, और उसके बाद जो leader of opposition of legislative assembly, उससे कंसल्ट करेगा, समझ गए। अब अगर हम बात करते हैं ज्यूरिसडिक्शन, सबसे बड़ी प्रॉब्लम लोकायुक्त की है कि स्टेट के पास ताकत है तो उसमें यूनिफॉर्मिटी नहीं है, मतलब एक स्टेट के कानून अलग है, दूसरे राज्यों के कानून अलग है लोकायुक्त के मामले में। जैसे कुछ स्टेट में चीफ मिनिस्टर को भी इंक्लूड किया गया है, जैसे अगर चीफ मिनिस्टर के खिलाफ भी कंप्लेन आएगी तो उनको भी कॉन्विक्ट किया जाएगा, लेकिन कुछ स्टेट में ऐसा नहीं है। जैसे हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात में जो लोकायुक्त है उसमें चीफ मिनिस्टर को इंक्लूड किया गया इनकी जुरिस्डिक्शन में, बल्कि महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान इसमें एक्सक्लूड किया गया, तो यूनिफॉर्मिटी नहीं है। ऐसे ही मिनिस्टर और हायर सिविल सर्वेंट्स के साथ है, कहीं पे इंक्लूड किया है, कहीं पे नहीं किया है, तो यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। लोकायुक्त जब अपनी पूरी इन्वेस्टिगेशन कर लेता है तो उसके बाद लोकायुक्त गवर्नर को रिपोर्ट देता है और गवर्नर जो है वो फिर स्टेट लेजिस्लेचर के सामने रखता है, ठीक है, और फिर रेलेवेंट फ़ाइल, डॉक्यूमेंट्स और उसके बाद फिर फर्दर कन्विक्शन का प्रोसेस शुरू होता है। बाकायदा सजा है इसमें, दो तीन साल की सजा भी होती है, ठीक है। तो सजाएँ भी हैं लोकायुक्त और Lokpal में अगर आप दोषी पाए गए। तो ये लेक्चर था दोस्तों Lokpal और लोकायुक्त पे। I hope इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रही होगी। दोस्तों इसमें टेबल दिया है किताब में, वो मैंने इंक्लूड नहीं किया। इसमें यह दिखाया कि लोकायुक्त कौन कौन से स्टेट्स में है, तो वो आप थोड़ा सा कंसिडर कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। कुछ रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off, signing off.